नमस्कार दोस्तों, यहाँ पर हमने जो प्रश्न लिया है वो हमारे एक स्टूडेंट जो कि ऑनलाइन एजुकेशन के माध्यम से, यूट्यूब के माध्यम से हमसे जुड़े हैं, उन्होंने हम तक भेजा है। ये प्रश्न काफ़ी कठिन लगा, काफ़ी महत्वपूर्ण लगा, इसलिए आपके बीच हम लेकर आए हैं। आइए प्रश्न को पढ़ते हैं। दो बालिगों की आयु वर्षों में का गुणनफल 770 है, तो इनकी आयु का योगफल क्या होगा? सत्यासी, इक्यासी, संतावन, पचहत्तर। यदि आपके पास भी कुछ प्रश्न हैं जो आपको कठिन लगते हैं तो आप भी अपने प्रश्न हम तक भेज सकते हैं। किस प्रकार से भेजेंगे उसका तरीका हम वीडियो के लास्ट में बताएंगे। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल उज्जवल लक्ष्य, मैं आपका दोस्त narayan dewangan। चलिए शुरू करते हैं, इस प्रश्न को कैसे हल कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए प्रश्न में कहा गया है दो बालिगों। यहाँ पर आपको समझना है कि वास्तव में बालिग क्या चीज़ होता है। बालिग का अर्थ होता है जिसकी जो उम्र है, बालिग अर्थात जिसकी जो उम्र है 18 साल या 18 से ज़्यादा हो, 18 साल या 18 से ज़्यादा हो उसे कहा जाता है बालिग, उसे कहा जाता है वयस्क। ठीक है, अब यहाँ पर दो बालिग हैं, मान लीजिए ए है और बी है, इन दोनों की आयु यहाँ पर दिया नहीं गया है और केवल इसका गुणनफल दिया गया है, वो है 770, 770 है और इस दोनों का जोड़ आपको बताना है, योगफल बताना है। अरे भाई कम से कम एक ठो दिया रहता तो निकाल लेते हैं, यहाँ तो दोनों गायब है। हाँ, इतना क्लू दिया है कि दोनों का जो उम्र है 18 साल से ज़्यादा है। अब कैसे हल करेंगे, है कि नहीं, कठिन लग रहा है कि नहीं लग रहा है? तो देखिए इसका सरल तरीका क्या है, ये जो 770 है, 770 को दो हिस्से में हमको तोड़ना है, दो हिस्से में तोड़ना है और दोनों हिस्से में 18 या 18 से ज़्यादा होना चाहिए। ठीक है, अब ये कैसे पता चलेगा, इसके लिए आप 770 का अभाज्य गुणनखंड ज्ञात कर लीजिए। तो ये हो जाएगा दो, दो तिया छः, सत्रह हो जाएगा, दो अट्ठे सोलह, दो पंचे दस, फिर हो जाएगा पाँच, पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच सत्ते पैंतीस, पैंतीस, फिर पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच सत्ते पैंतीस, फिर सात का सात एकम, सात एकम, फिर ये ग्यारह, ग्यारह एकम ग्यारह। अब आप देख सकते हैं दो गुणा पाँच गुणा सात गुणा ग्यारह प्राप्त हुआ है। अब इसे दो जोड़ी में आपको बांटना है। यदि आप इस प्रकार से दो जोड़ी बांटते हैं तो पाँच दूनी दस और एक हो जाएगा सतहत्तर, यहाँ पे दस आएगा, यहाँ पे सतहत्तर, तो दस जो है बालिग नहीं है, अट्ठारह से कम है, तो ये जोड़ी काम नहीं करेगा। यदि हम दो के साथ सात का गुणा करते हैं तो सात दूनी चौदह, वो भी नहीं हो रहा है। तो हम एक काम करते हैं, दो का गुणा ग्यारह से करते हैं, तो ग्यारह दूनी बाईस और पाँच सत्ते पैंतीस, तो यहाँ पर बाईस, यहाँ पर पैंतीस।
ठीक है, इन दोनों को गुणा करके देख लीजिए, सात सौ सात सौ सत्तर ही आएगा, क्योंकि ये इसी का दो अपवर्तक है। ठीक है, अब इसको आप जोड़ लीजिए, पैंतीस और बाईस को जोड़ लीजिए। तो पैंतीस और बाईस को जोड़ते हैं तो देख सकते हैं पाँच दो सात और तीन दो पाँच, संतावन। तो यहाँ पर जो उत्तर है संतावन आया। ठीक है, सरलता से हल हो गया। अब हम बात करते हैं आप अपने प्रश्न को किस प्रकार से भेज सकते हैं। तो नीचे में हमने गूगल फॉर्म दिया है, गूगल फॉर्म के लिंक को आप ओपन कीजिएगा, उसमें कुछ आवश्यक जानकारी है उसको भर दीजिएगा और आप अपने प्रश्नों को या तो टाइप करके भेज सकते हैं या उसका फ़ोटो खींच करके उसमें अपलोड कर सकते हैं। आपके प्रश्न हम तक पहुंच जाएंगे। यदि आपका प्रश्न वास्तव में बहुत अच्छा लगा कि सभी को बताने लायक है तो हम उसे अपने वीडियो में अवश्य शामिल करेंगे। वीडियो कैसा लगा अवश्य बताइएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, अधिक से अधिक दोस्तों तक शेयर कीजिएगा। धन्यवाद।